जमसे अपने इस विमर्ष के माद्यम से उन्होंने राजस्थान की पहचान को चीनने की कोशिश की है तो प्रेम चन्जी भी इस पूरी विरासत के बारे में हमें बताएंगे कि हम किस तरह की विरासत को विलाउंग करते हैं मैं बात चीश शुरू करूंगा मालचन जी आपसे मालचन जी को ये चूट भी होगी कि जब भाषा की बात करें तो अपनी भाषा में मलब वो जे वे राजस्थानी में बोलना चाहे तो वे राजस्थानी में बोल सके लेखक राजस्थानी रोए तो राजस्थानी में बात क आप तक पूगेला वे बहुत अच्छा कथाकार भी है राजिस्थानी में काहानिया लेगो उपन्या से आप रहा आप अब आर विजदान देथा जी जो राजिस्थानी रा एक मौजीज लेखक है वारे साथे जुड़ने काम करें तो विजदान देथा कितों काम करियो है वा वार बुरूदा में बैट विजदान देथा साथे बैट काम करनो जो को एक अनुभव है वह भी अबार माल चिज्जियं करने ताजो ताजो है मैं अभी अप्यक्षा राकूं कि वह उनने भी आपने बीचे शेयर करें अपने बीच में उसको भी साजा करें किस तरह की क्यो इस विरासत को भी जामें रखेंगे कैसे वो ऐसे महत्कून लोगों से विक्सित हुए बनी है इसको भी आपके सामने उद्गातिक करेंगे आप बताएं कि यह जो पहचान की जरूरत है यह हम को क्यों महत्पून लगती है और किस तरह से यह बनती है निर्मित होती है कि बादवाजीब मैं जब राजस्थान की निर्वाली निर्वाली पिछांडी बात आपा करा तो दोनु तरह दी बात मारे मन में आवे है कि एक तो स्वाभाविक रूप से एक कल्चरल आइडिन्टिटी कोई भी मानो समूरी है और राजस्थान चुकी एक विशेष भारत इसे भूभाग रहे है कि को सीमा वर्ती भी और सीमा पर्जी का इन्वेडर साया भारा अक्रमन भी सब्सु ज्यादा पंजाब और राजस्थान मा सु आया तो एक कल्चर कल्चरल ग्रूप ने रूप में आपा जब राजस्थान में देखा और खासकर साहित तेरे संस्कृति है वाद देखा जड़ना मने अचानका लागे है आबाद के कई वेल्यूज लेर महमारी भाषा में एक लेखर के रूप में तुमने डिंगल ना बोत सारा सवयाद डिंगल रही बोत सारी रचनावा और दूह यादाव है जो आपने पताओं कि एक दूह है जिको बचपन सुले रास तक वांट कर दो रहे हों है कि मैं ही कल्चर ने रिप्रेजेंट करूँ लें वो दूह है कि मिनखा मरनो हक है उबरसी गल्ला सापुर सारा जीवना थोड़ा ही बल्ला आ एक कल्चर है जिकिने मेरे रिप्रेजेंट करनू यानि भारत में कोई बाषा इस का रहे है और उसकी बातें ही से रहेगी और सेष्ट पुरुस्तों के लिए अधिक जीना ठीक नहीं है इसी तरह डिंगल में अगर जाएं तो एक ऐसा गीत मिलता है जिसमें ये सवाल पूछा गया है कि हवा कहती है जैसे गीता में कहता है कि नेनम चिदंती सस्त्रानी आत् मैंने उसे सुकाया नहीं पानी कह रहा है मैंने उसे गलाया नहीं आग कह रही है मैंने उसे जलाया नहीं तो युद्ध में गया वा वो युद्धा नायक फिर गया का तो डिंगल का कभी जवाब देता है कि वो गयो लोहडा लाग यानि उसकी इतनी चिंदियां होई इतने तुकड़े वे कि वो युद्ध में जो तलवारे चल रही थी उस लोहे के लग-लग के खतम हो गया यह मरने मरने के विरुद बखानने वाली भाशा राजस्थानी जिसमें सूरिमल मिश्वन जी साप जैसा पोईट वा है जिसने वीर सब सही लिखी और जिसे रविदना टेग जोर ने कहा है कि विश्व में भी कहीं ऐसी ऐसे ऐसा वीर कावे नहीं मिल सकता तो उस भाशा को रिप्रेजेंट करता हूं जिसमें मृत्यू के इतने विरुद गाये गये हैं तो उस उस भाशा की अपनी एक कल्चरल आइडेंटिटी है और वो क्यों गाये गये हैं उसके परिदर से में हमें जाना पड़ता है लेकिन क्या आज एक कवी के रूप में मैं इस तरह कर सकता हूं तो मुझे उस टांजिट को समझना पड़ेगा जो निर्वाली पेचान और समग्र भारतिये पेचान को आपस में चोड़ता है उस रिच्टे को मुझे समझना वरना कई वार निर्वाली पिछान के अपने कई खत्रे भी होते हैं क्योंकि हम इंदुस्तान जैसे देश में रह रहे हैं जिसमें पिछले 25-30 बर्दों में छोटे मोटे असमिताओं के संगर्सों के कई नए नए रूप हमारे सामने आए हैं चोटे चोटे नायक चुने जा रहे हैं चोटे चोटे जाती है समू बन रहे हैं और वो अपने नायक हैं उनकी मूर्तियां इस्तापित का की जा रही है नए नए आइडेंटिटी के हमारे नए नए पक्ष उभर कर आ रहे हैं और कभी गभी ऐसा लगता है कि इससे किसी हमा समग्र एक्ता की भावना को थोड़ा सा धक्का भी पहुंच सकता है यह हम एक समग्र समाज की तरह नहीं बलकि छोटे-छोटे समुव में खंडिक समाज की तरह होते जा रहे हैं अगर ऐसा होता है तो थोड़ा सा जोखी में लेकिन एड़ी सेम टाइम हमेशा ही भारतिय और इसमें निर्वाली पहचानों का आकंतिक मेतुरा है इसलिए किसी एक ही पहचान को विलोपित करने का मतलब होता है हमारी successful को भी घंडित करना मैं जब राजस्थानी की मात्र भाषा के रूप में उसकी बात करता हूँ, उसकी पहचान की आइडेंटिटी की, उसकी मान्यता की बात करता हूँ, तो मैं अभी प्रेम चंजी से कह रहा था, मैंने का मित्र सवाल सिर्फ राजस्थानी का नहीं है, दिल्ली में एक सारवजनी बासन में कंड़ के वरिष्ट सीर्स साइटिकार यूर अनंत मूर्थी ने कहा था कि ये राजस्थानी की बात नहीं है कंड़ के सामने भी खत्रा है कि वो सिर्फ रसोई घर की बाशा बनके रह जाएगी भारत की अनेक भारती बाशा है तो सारी बारती बाशा है जब मैं मातरवासा राजस्थानी है इसलिए मैं उसे राजस्थानी की वकालत के रूप में पेस करता हूं लेकिन उस समय में संसार की समस्थ मातरवासाओं की एड़ोकेसि कर रहा होता हूं क्योंकि खत्रा सिर्फ राजस्थानी के विलोपित होने का नहीं है दुनिया की अनेक मातर जा रही है तो इस रूप में और दूसरा लेंग्वेजी क्यों भासाई क्यों सस्कृति के मतलब कुछ स्थूल रूप होते हैं जो एक्जिपीटरी होते हैं बहुत प्रदर्शंकारी होते हैं अब आप आप मैं बताओं पिछले दिनों से एक राजस्थानी समाज में जो खास करफ प्रवासी राजस्तानी हैं कलकत्ता और बंबययादी में रहता है उसमें एक बड़ा विचीतर प्रसलन हो ए विवागीत छाप जा रहे हैं हर चोटा मोटा गृप है जो विवागीतों के संक्लन निकाल रहा है एक तो वह जो स्मृती में मौजूद थे इस्त्रियों की स्मृति में वो अब स्क्रिप्ट में आ रहे हैं और हर समूव अपनी अपनी तरह से उनको जैसे भी डिस्टोर्ट टेक्स्ट हो उनके उच्षाप रहा है बहुत सारी विवागीतों की किताबें छप रही है लेकिन दूसरी तरह जब विवा होता है तो एक हायड गायक मंदल ह कि यह जो अब लगता है कि यह तो जैसे होगे चे जा रही है जा रहे हैं यहा कि मतलब हो रहा है ऐसे ऐसे एकoque इमिटरी फॉर्म्स बहुत है लिटरेचर के हम म्यूजिक को अक्सर देखते हैं कि हमने कुछ अंग्रेज भार से आयो है और उनके सामने हमने कुछ एक वादक गायक बुला रखा है और वो गाय जा रहा है वो एटेंटिव भी नहीं है लोगे हो रहे हैं तो यह सारी चीजे लगता है कि हम अपनी संस्कृति के लिए बचाव के लिए कर रहे हैं लेकिन सही बात तो ही है कि संस्कृति का सार्थव उष्भाषा में मौदू रहता है अगर आप उस बासा को बचा ले जाते हैं तो ये सारी जो चीजे हैं जिनने स्वाबाई करूप से समय के साथ चले जाना है वो चली जाएंगी लेकिन उस संस्कृति का सार्तत्व, समवेदना तत्व, मुल्य संस्कृति उस भासा के मारपत बची रहेगी और ये सिर्फ रास्तानी भासा का सवाल नहीं है मैं किसी भी मात्रवासा की बात करता हूँ, सारी भारती भासाओं की बात करता हूँ, कि उनके सार्तत्व, सांस्कृतिक सार्तत्व को बचाना है तो उन मात्रवासाओं को बचाने के लिए हर एक भारती को काम करना चाहिए माल चंजी ने भार्षा के माध्यम से अपनी पहचान को चीनने की उसे रिखांकित करने की कोशिश की जीवन शली उसमें उत्रा ही मैद्पूर्ण स्थान रखती है आप हम सब जानते हैं कि ये जो देश हमारा है ये कई तरह की राष्ट्रियताओं से मिलकर की बना हुआ देश है हम भारती राष्ट्रियता को तो उस तरह से आइडेंटिपाई करते ही हैं लेकिन उसके भीतर बहुत सारी जातियता हैं बहुत सारी नेशनल्टीज हैं और ये कहीं उनमें विरोध नहीं पैदा करती बलकि उसमें एक बहुरंगी, एक संस्कृती का एक स्वरूप विक्सित करती है। जितने हमारे प्रदेश हैं, उन सब प्रदेशों की अपनी अपनी प्रदेशिक भाषा होती है। और वो उनको एक कल्चर का नाम देती है। आप तमिल संस्कृती को पहचानते हैं, आप मराथी संस्कृती को पहचानते हैं, आप कश्मीर को देखिए, आप नौर्थीस्ट में जो हमारी साथ-ाथ स्टेट्स हैं, उनकी भी अलग-अलग डिस्टिंक्ट मनीपूर है, तो वो अपनी अलग आईडिटििटी के साथ हमारे सामने आता है, नागा लेंड उसी तरह से अपनी अलग आइडिटिटी के साथ आता है। यह जो भाष이죠, यह एक रास्ट्रीय जाती है ताका भी स्वरूप आपके सामने रखती है। और ऐसा करते हुए कहीं भी वो हिंदुस्तान के भीतर कोई द्वैद नहीं पैदा करती वो उसके भीतर एक आकर्शन पैदा करती है हम चाहते हैं कि जब हम राजस्थानी संस्कृती की तरफ भी देखें तो हम लगबक इसी तरह से इसी तरह की आइडेंटिटी की कल्पना करे और वहां आकर के हम अपनी भाशा को इस रूप में विक्सित होता हुआ देखें तभी हम उस भाशा में काम करने के प्रती अपनी सही जिम्मेदारी सार्थक्ता निबा सकते हैं उसमें देख सकते हैं इसमें एक और महत्पूर्ण पक्ष इस पूरी प्रक्रिया में है वो है हमारी आधी दुनिया, यानि वो हमारी इस्त्री शक्ती जो इस पहचान को एक अलग तरह की शकल देती है, अलग तरह की एक रंग देती है, यानि यही जो हमारी राजस्थानी पहचान है, इसमें हमारी इस्त्री ने, हमारी राजस्थानी इस्त्री ने क्या रंग क्रियेट कि पर थोड़ा मैं प्रकाश डालने के लिए सुमन की तरफ अपेक्षा करना हूं सुमन वैसे इस्त्री है स्त्री के इस यह बारे में बात नहीं करेगी बलकि उसके बारे में उसका अध्यान है उसके बारे में वह ज्यादा बेदर रंग से अपने अनभव को उसमें जोड करके बात कर सकती है, वो मीरा की परंपरा से अपने को जोड कर बात कर सकती है, जिसने इस्त्री जाती की संगर्ष को रूप दिया, सुमझे आप बता है। मैं दो पंक्तियां सुनमन करूँ राजस्थान ने, राजस्थानी बाशाने, राजस्थानी सब्विता और संस्वती ने। इतिहासारो नाव के धिन धिन, है थारो बलिदान, शैदान बारं बार प्रणान, राजस्थान बारं बार प्रणान, संस्क्रती ने बारं बार प्रणान, आपा संस्क्रती ने, उन वीरा ने, वीरांग नावने, और उन उजास्थाने, उजास्री साग बरन वाली उन वासा ने, नमन करता था। अवीर भोग्य वसुंद्रा, जी की, सीस देयने माटी रो प्राण हरण, सीस दे, सीस कट जाये, लेकिन माटी की मर्जाँ सरक्चित रहे, धरम अर्यादारे नाव, इस्त्रियान रख्षारे सारू, हमला वर प्रांसु रक्षारे सारू और धर्तीरी रक्षारे सातू पल-पल में प्राण निछ अवर करने रहा केई प्रसंग, केई उधारन इन्ने राजस्थानी साइति में और संस्क्रती रमाए मिले। कोई भी संस्क्रती हो, कोई भी भाषा हो वा पैचान वे उन प्रदेश्री के एक उधारन सुम में आब आत उजागर करूं, के घर जातां, घरम बदलतां, के तिरियां तड़ती नाव, ए तीनु दिन मरण राजा वे चाहे रंग, रंग वे चाहे राओ। कि धरम अगर पर्दस्ती बदलन की कोई चेश्टा करे, आपकी धर्ती आपके हाथ से जाती हो, और इस्त्रियों की सुरक्षा का प्रश्न हो, तो किस तरह से राजस्थान का व्यक्ती अपना स्तीस देकर भी उसकी रक्षा करने का भाव, हर पल अपने रदे के अंदर रखत मतलब मा तो पाणले रमाए जुलावता ही वीरतारो संदेश फूख दे, बालकरे ये रमाए, ही आपा भाव, हालरियों गुल्रावदिक, इला न देनी आपनी हालरियों गुल्राए, ये पूत जगावे पालने, ए मारा संदेश, आपीर भोग्या वसुंदरा, विरांगना अवरी धर्ती, बालकरे बालपने सुई, ए भाव पैदा हो जावे, तीज त्योमार ये आज धर्ती, के साल रो कोई भी दिन एडो अच्छूतो नी, की अठे उच्छव रो उच्छाव नहीं वे, हर दिन त्योमार, आप होली दिवाली दसर आउने छोड़ दो तो प्रक द देशरे कौने कौनेरे माय मनाया जावे, लेकिन राजस्थान रा केई खास एडा पर्व है, जिका राजस्थानी संस्क्रती री हूस बरे, और खास तोर सुं मैलामारे वास्ते, जियां की गणगोर रो एक पर्व, बिना की तित विद रे, वो सोला दिन तक निर्बाद दोई तरेरी मैलामा इन गणगोर रे पर्वने बहती उच्छाव उमंग और रसरंग सुं मनावे, आपरे पतीरी सुरक्षा सारू, आपरे उत्ररी आजीवन सुरक्षा रे सारू, और बाकी रंग रस्तो इन रे माय समाहित है ही, केई लोग गीतां रे माध्यम सुं, कथां तसंदिश रे रूप रे माय सामी आवे, महिलामा रो पर्व खास तरसु में इन वास्ते क्या हूं, क्योंकि बे महिलामा जीकी पूरे दिन, पूरे साल आपरे करमठ ता सुं, करसी परधान देश और राजिस्थान, तो करसी रमाध्यम सु भी दिन रात काम में जू जू ज वर भी घरॉट्सчи तरसु में अर्व राकी वयूशार ले नाख व काम काज्र माय, ले महिलामा किल तरस ऐ हैं जीकी पूरे दोष्णा सु। यु주मारे माध्यम सु। तो क्योंग राजिस्थानी संस्कते दिशाग परćों है, वह भी महिलामा मना तरस साल कटी्व एक संदbers है कि मीर गुढ़ला नाम रो एक राजा हो जीको तीजन ही आजी कि तीज चमार मनावती गंगोरी पूजा करती उन तीजन ही आने बला धरन करने ले गियो तुँँअ पर्वशी गुढला है वो मीर गुढला ने ने प्रतीकि बनाए रहए गुढल रहे इक माटी रहे एक मटकी है छोटी माटी वी उन्रे माटी चोटी रहे जेद करे छेद कर और दीपक माय एक जगाए और संदेश देवे कि ओ और मठकी तो माथो है मीवरो और उन माथेरे माय में छेद करना क्यूंकि वो तीजनियार वहरन करे तो ऐसो माथो तो एक तरह रो काल प्रतीक है और उनने छेद ने अपा अलग जगावां कि इन तरह राजा संसार म अप्रत में नहीं होना चीज ए जिका नारे आप साथे शोर्षन याद्या अचार करे तो अभी एक संदेश यहत्यों आत्यम सूं तीजनियां देवेग बात नारी पक्री राखी तो अ साहिती चेतनारे विनना भी कोई बी संस्क्रति और बार्शा जी कि यह अधूरी है और हमाई साहिति चेतनारी जठे बात करां अपाँ साहित चेता महिला जी कि राजस्तान पहचान नहीं買 पूरे विश्वर मान अलग अलंग जगावे मीरां अपने आप्र ए कि नारी चेतना लोपष्टीक है आज अपां आरी फीया लुट जगाएगी उन सामाजिक विशमतावां सामाजिक रूडियां जी की जड़तावां समाज रमाई भैल्योडी ही उन्हों किन तरह सुंब विरोध करियो एक अकेली नारी और पुरो पुरुष्प्रदान समाज और वह भी प्रशा अप सामन्ती समाज एड़े सामन्ती समाज सु एक जुजारू रूप धर्न एक जो कि नारी आपनोग स्वरूप सामी राक्यों वह एक मीरा ही रख सकती ही जिकी फुले आम आगोशना करी कि अप उन सदिया पहली तो एवल एक पतीरी कल्पना नारी करती और दूसरे पुरुष्रे बारे नमाने सोचनों भी कल्पनारे माने सोचन भी बात नहीं होती उठेबा राना जी नसंभोधित करने केवे कि राना जी मैं तो गोविंद रागुन गाशयां और मैं तो लियो गोविंदों मोल कोई कवे काड़ो कोई कवे गोरो लियो बजनता डोल पजाकर शंक नाज के साथ में वो खुले आम भोशना कर रही ह कि मेरा तो पती श्याम ही है और कोई दूसरा हो नहीं सकता ऐसी अलग जगाने वाली और सामाजिक जो विशंपाय फैली हुई थी नर और नारी के बीच का जो भेद था जो जड़ताएं थी और भी जो कुरीतिया समाज में फैली हुई थी वह भी मीरा ने खुल कर अपने पद एक और मिसाल से आप पर इचित हैं महारणा प्रताप की जो सेना थी या उनके जो समर्थक थे उनके बारे में आप कल्कना कीजिए किस तरह की लोग उनके साथ जुड़े हुए थे उनकी उनके जो तीन बड़े सिपह सालार थे जालामान सिंग, राव पूंजा और भील रा जा यानि जिस तरह की एक कंपोजिट कल्चर की या जिस तरह के सब तरह के समाज की लोगों को साथ लेकर चलने की जो भावना थी उसके हम आज वकालत करते हैं ये उस जमाने में एक प्रत्यक्ष सच था, वहां कभी उस बहाना प्रताप जैसे जैसे पुरुदा ने, कभी ये कल्पना भी नहीं की थी कि मेरे साथ चलने वाले मेरा समर्तन करने वाले मेरी ही तरह के लोग होंगे पूरी समाज को साथ लेकर चलने की भावना रखता थी ये ही नहीं बलकि अगर आप संस्कृति के क्षेत्र में जाएं तो जिस तरह के हमारे देवतुल्य पुरुष रहे हैं चाहे बाबा राम देव रहे हो गोगा पीर रहे हो तेजा जीर हमारे ऐसे बारा तेरा लोग देवता माने जाते हैं और ये तमाम लोग देवता समाज के हर तबके को एक आस्था का संबल देते थी राम पीर उनको कहा ही इसी लिए जाता है कि वो देवता भी है और वो पीर भी है, वो फकीर की तरह भी है, यह जो संस्कृती हमारी विक्सित रही है, यह जो मजबूत हुई है, इसकी किस तरह की विरासत, किस तरह की प्रिष्ट भूमी है, मैं उस कंपोजिट कल्चर की तरफ, उस साजा संस्कृती की तरफ, प्रेमचन जी की तरफ यह बात ल किसी तोई है और आज हमारे सामने क्या चुनोतियां लेकर खड़ी है मैं इस बात से कहना चाहिए कि समत थक नहीं हूँ मैं इस बात का कि राजस्थान की पहचान सिर्फ और सिर्फ मीरा या हमारे शोरिय गाथा कावियों से बनी दरसल राजस्थान के बारे में अगर आप राजस्थान में नहीं आये हैं तो जो सबसे पहली तस्वीर बनती है वो तस्वीर टोपोग्राफिकली या कहें तो कि एक उजाड रिगिस्तान की छवी बनती है बहुत पहले की बात एक मेरे मित्र पटना से पहली बार जैपूर आए राजस्थान आए तो उन्होंने यहां इतना हरियाला राजस्थान देखा कि उन्हें अपनी धारना बदलनी पड़ी और उन्होंने कहा कि मैं तो इसको विल्कुल उजाड और ऐसी जेगे समझ के आया था कि जहां पीने को भी पानी आपको केरल जैसा दिखाए देता है और जैपूर और इधर अलवर वाला भरतपूर वाला जो एडिया है यह बिल्कुल अलग है और रेगिस्तान वाला जो इलाका है शेखावाटी से लेके उपर गंगानगर तक को विल्कुल अटो मै इसको इसको इस तरह से भी देखता कि अगर आप पूरे भारत के रूप में देखें तो जितनी भारत के अंदर सांस्कृतिक और द्रश्यगत विवित्ता है प्राकृतिक वो सारी आपको राजस्थान में दिखाई देती है तो मैं राजस्थान की पूरी कल्चर को पूरी संस्कृति को इस रूप में देखता कि वो भारती है कि समाज का एक प्रतनीधी राज्य की संस्कृति की तोर पर रिखा जा से हैं और उसमें जो सबसे महत्पून बात है वो यह कि हमेशा कहा जाता है कि इतिहास सिर्फ नायकों का और उनीका होता है और दुर्भागे से हमारे यहां भी यही हुआ है कि हमारे पूरे वीर गाथाकाल से लेके बात तक की कव्यों साहित में सिर्फ नायकों का ही वर्णन है और उस बड़े समाज को छोड़ दिया गया जिसने इतना संघर्ष किया आप देखिए जब मीरा के आप बात करते हैं तो मीरा को बचाने के लिए कोई वीर गाथाकाल का आदमी नहीं आया या कहें कि जिस समाज में मीरा पैदा हुई उस समाज ने तो मीरा का नाम तक वर्जित कर दिया अपने ये कौन सी पैचार है यानि मीरा को बचाने के लिए कोई समुदाय नहीं आया मीरा को बचाया उन लोगों ने जो समाज के सबसे निचले तबके पर थे इसलिए मीरा के कविता के आपको जितने पाठ मिलते हैं उसमें अंतर इसलिए है कि वो जो सबसे दबे कुछले समाज थे उन समाजों ने उसकी कविता को अपने घीतों में या कहें कि अपनी परंपरा में उसको रोजाना पाठ करते हुए बचाया मीरा को बचाने के लिए कोई तलवार लेके नहीं आया तो आपको उन से वीरगा था काल की बात करेंगे और आप देखें कि वही समुदाय हैं जिनोंने यहां की तमाम सामन्ति विवस्था को सहन भी किया और उसके लिए लड़े भी कि बावजूद इसके उन्होंने अपने सामाजिक समरस्ता को कभी टुकड़े नहीं होने दिया जिबकि जितना विवित्तापूर्ण समाज हमारे यहां है चाये वो जाती के आधार पर देखें या पेशों के आधार पर देखें उसे उसमें तूटने की संभावना यह सबस देखें कि पंजाब में क्या हुआ है 1947 में आज वहां एक पूरी एक जाती या एक कुछ एक समुदाय बच्चे होगा है लेकिन राजस्तान की सामाजिक सामंजश्य की जो परंपरा थी उसने इतिहास के सबसे बड़े बटवारे को भी सहिन किया और यह आश्चरी की बात नहीं है कि पूरे देश में आजादी की समझ दंगे हुए लेकिन राजस्तान उससे अच्छ होता रहा यह उस जन समुदाय की भावनाओं के कारण संभव हुआ जिनोंने हमेशा एक दूसरे को साथ जोड के रखा है मैं भी माल जी से बात कर रहा था कि हमारे यहां तो जो संबंद हैं वो भले ही जाती के आधार पर बहुत बटे हुए हैं अंतर जाती विवार और यह सब बहुत बात की चीजे हैं लेकिन जो समाजिक तानावाना था गाओं का या महलों का उसके अंदर जो हमारी जरूरते हैं पूरी करने वाले लोग थे समधाय एक दूसरी की तो उनको सबको एक आधर सूचक संबोधन से संबोधित किया जाता था आप जो काम करने वाली या सफाई करने वाली महिला भी आती थी उसे चाची ताई मोसी बहन दीदी ये ऐसे संबोधन हमारे हाँ चलते थी और ये मुझे ने लगता कि राजस्तान से बाहर कहीं आपको देखने को मिलेगा और इसी सामाजिक ताने वाने ने आज तक इस प्रदेश को उस अतिवाद से बचा रखा है जिसकी राहा पर आप देखेंगे तो वो खालिस्तान के मांग होती है या दूसरे एक अलग आइडेंटिटी की जब बात करेंगे तो आप हमेशा एक खत्रा इसमें नहीत रहता है जियो माल जी ने भी जिसकी तरफ इशारा किया कि जैसे ही आप एक युनिक आइडेंटिट की बात करते हैं तो वो एक ऐसे अतिवाद में जाके फ़स जाती है कि जहां वो राष्टर से अलग होने की बात करती है लेकिन राजस्थान की जो पूरी सामाजीक संरचना है उसने इस चीज को हमेशा बचा के रखा देखेंगे बहुत इंटरेस्टिंग बात बताई मनुख खरक्रे nuovo कि सारे अध्यद अक्सर नकारात्मक होते हैं कि लेकिन विकानेर में एक बहुत इंटरस्टिंग इस बारे में वहके वहाँ के बुअ हैं कि cheaperini अधिक होने पर एक आदमी को शोद करता को नियुक्त करके राजेंदर जोसी को इस बात की स्टड़ी करवाई कि इस समाज में ऐसा क्या है कि यहां पर सामप्रदाइक दंगा इस सेर की इस्ताफना के 600 साल बाद भी नहीं हुआ जबकि ऐसी राश्टी चुनोतियां कई बार पेदा हुई चाह समासिक संस्कृती है जो खासकर दोनों धर्मों के वीच में जो समासिक रिष्टा है उसको रिप्रेजेंट करती है वो यह कि बीकानेर में कोई भी ऐसा इलाका नहीं है जिसमें आप जातिये समुओं को या धार्मिक समुओं को अलग अलग करके बसाया हो कि यह उनका एक हि इतना साजा होता है कि उस स्टडी से यह उभर कर आया कि इसी वज़े से यह संप्रताइक दंगा नहीं हो गया क्योंकि रोजमर्रा की जिंदगी की समरस्ता उस एक दिन की थ्रेट का मुकाबला करने में सक्षम होती थी और लोग बहुत जल्दी हस्तर चेफ करके उस संप्रता 25 साल पहली की बात है जब मैं लिखना शुरू किया था तो मैं इसी प्रश्ण पर मैंने कई लोगों से बात की थी कई राजनेताओं से भी बात की थी और कुछ लेकों से और खासोर से बुजूर्गों से की जैपूर में दंगे क्यों नहीं तो वही बात सामने आई जो आप बना हुआ है कि आप किसके खिलाफ खड़े होंगे लेकिन उसको पिछले करीबन 25 सालों से ये देखने में आ रहा है कि लगातार चाहे वो दोनों धर्मों के ही अतिवाद में हुआ है कि उस ताने बाने को तोड़ा जा रहा है और जो आपने विकानेर की बात कही न वो अब आप जैपूर में नहीं देखेंगे जैपूर में आप अगर इसकी संत्रचना को देखेंगे तो एक महला है जो पूरी तरह Muslim हो गया जबकि पहले नहीं था अब यह हो गया कि वहां से उठके लोग जा रहे हैं या एक हिंदू बहुल इलाके के अंदर जो पहले मुस्लिम बहुत आसानी से रहते थे अब वो ऐस रक्षा बोद के कारण दूसरी जेकर चले जा रहे हैं तो यह संकट भी हमारी सांपरदाइक आया है और मुझे लगता है कि यह बहुत बड़ा खत्रा है आने वाले समय में और इससे लड़ने का तरीका अभी तक तो कुछ निकल के नहीं आया जो विक्सित होती है उसका एक दीरे दीरे एक लोग सुरूप बनता है और यह आप सब लोगों ने महसूस किया होगा कि बे रूप के अंदर जो चेतना विक्सित होती है वो समू के रूप में विक्सित होती है और इसी लिए यही सबसे बड़ा कारण है कि रजस्थान का जो लोक साहित है वो उतना ही सब्रद है चाहे वो गीतों में गया हो चाहे वो लोक वारता के फॉर्म में आया हो लोक नाट्य के फॉर्म में आया हो और इसमें पार्टिसिपेट करने वाले इसमें भाग लेने वाले तमाम तरह के लोग रहे और चेतना जो विक्सित हुई है एक राजस्थानी के रूप में वो समू के रूप में विक्सित हुई है एक उसी ने आगे जाकर के आजादी की लड़ाई में वो जो आदिवासी हैं दूंगरपूर भासवारे के उनको उनमें ये जेतना पैदा की कि वे आगे आए वे इस मशाल को थामें और उन्होंने अपनी आइडेंटिटी सिद्ध की धीरे धीरे इसी में से लोकतंत्र विक्सित हुआ इसी में से एक आज़ाद हिंदुस्तान का च सार्थक भूमी का निबास सकते हैं यह हमारी पहचान सार्थक पहचान होगी मेरे पास अब समय सिर्फ कुछ आप से भी बातचीत का स्कोप रखने के लिए रहा है आपके कोई प्रश्ट नहों हमारे इंतीरों विद्वानों से तो वे प्रस्तुत करें हम उनका जवाब दे लिए कोशिशार में नहीं को में इडार नहीं नहीं होता तो उन्हों ने का था तूँ से 200 रुकडों में पर्देशी लोग मानिया कबर तेडिया थी आन्तू क्यों आयो फोग तो एक फोदे से भी इता स्ने था इसे मतलब लगता है कि राजस्तान में व्यक्टियों के कुछ टूागा हुए ते और समाजिक तान बाना की तूब अक्ट यह कि मेरा जैसे गावना की तो मेरी माँ यह मुस्लिम घर में मेरा लटन रशीता बनाते तो यह मेरे माहें माये बाई बढा एक मुस्लिम जिसे हम अब्दुल्ला चाचा केते हैं तो उनके अब्दुल्ला मामा के कर तो समझिक दाना बाना तो एक राजतान में एक बनता ही है तो मैं पूचना चाहता हूं कि आज वर्तमान प्रिदेशे में राजतानी भासा को इता है क्यों नहीं बढ़ा रहे हैं क्यों नहीं कर रहे है और एक पहले तो देख राजतीजी जो सामनत है और उनके भी जिता संप्रका ओब रायशिंग आकरकिवर की भोज में थे निसे मद्यप्रदेश के किसी भूबाग में गए और वहां उन्हें एक फोग का बूंटा नजर आ गया फोग जो राजसान की बड़ी खासकर थार चेतर की बड़ी प्रसिद्वनस्पती है तो गोडे से जा रहे और फोग का बूंटा उनको नजर आ गया तो उसको देखकर वो ठिटक गए घोड़ा रोका और नीचे उतर कर उ स्वभाविक रूप से उनके मूँ से एक दोह निकला उन्होंने का के थूए देसी रूँ खोड़ो ए परदेसी लोग माने अकबर तेवडया तू कित आयो भोग क्या हमें तो मजबूरी में पेट भराई के लिए आजिविका के लिए आना पड़ा है कि अकबर की सेना में गूम रहे हैं लेकिन तेरे सामने क्या विवस्ता थी कि तू यहां से चलकर आया तो यह जो सम्वेदना है यही संस्कृति है मैं इसी के बचाने की बात करता हूं यह गायनवादन के बाहरी रूप है उनमें भी यही धड़कता है तो संस्कृति है अन्यता कुछ नहीं है औ काजी जीन्द भरदवाइत इक नंद ऐस अचे तरह याद होगी काजी जी कुटी एक काणी है उनकी जिसमें काजी ची के तूसरा विवार करते हैं कुटिया मर जाती है तो सेकष्णों लोग बैठने के लिए आते हैं तो काजी जोस्ते हैं के मेरे मरने पर तो आप तरह से sahमाजिक रूप से एक बहुत समरस और इस पहलू से सांपढ़ाईक था कि पहलू से तो बहुत ही उद्रनिये और उद्रण के योगये पूरे भारद के सामने मिशाल के योगये हमारे बिकानेर के ये शायर के तो बड़ा प्रसीद शेर है कि तुम ओ खंजर तो सीने में समोलेंगे तुमें तुम जरा प्यार से बाहों में तो भरकर देखो मेरा दावा है सब जहर उतर जाएगा मेरा दावा है सब जहर उतर जाएगा तुम मेरे सेहर में दो दिन तो ठहर कर देखो कि राजस्थान में खासतोर से जैसे मुसल्मान हैं तो उन्होंने अपने पारंपरिक पेशे नहीं बदले और पारंपरिक पेशे ही नहीं छोड़े बल्कि उनके आप देखेंगे राजस्थान की जो खास बात है कि यहाँ खासतोर से मेवात में और इधर शेखावाटी में नाम भी अभी दस बीस बरस पहले तक शंकर खान, हन्मान खान और इस तरह के किशन ... इस तरह के नाम हुआ करते थे हैं जो अब धीरे धीरे बदल रहे हैं, मेरे पिता जी के एक दोस्त थे, वो अक्सर आते थे थे, वो शक्त उनका नाम था शंकर है, तो हम बहुत, मैं तो बरसों तक यह मानता रहा है कि अपने यह समधाय के होंगे, मुझे बहुत बात में पता चला कि वो मुसल्मान है और उनका मुसल्मानों में, तो अभी भी कई जेगे बचा बची हुए कि वहां वो शादी निकाह के बाद फेरे जरूरी है, और कहीं पढ़ा था वो कि उसमें लिखा था कि किसी आदमे ने आके कहा, बाहर के ने, कि मुसल्मान हो तो आप लोग फेरे वेरे क्या यह क्या मेंधी वें तो मजहब को अपनी पूरी संस्कृति से अलग करके रखना यह इस प्रदेश की बड़ी महत्पून पहचान है और इसको मेरे ख्याल से मैं इसको निर्वली पहचान के तोर पे रहत ना चाहूंगा और कोई प्रेश्में हैं हैं कि संस्कृति हो या कलाकार हो या आपका ट् पूर्समे में एक पिता अपने पुत्र को वह रासत नहीं दे रहा है जिस वरासत के लिए वो महला या विर्यासत के लिए वो परिवार जाना जाता था रश्या में मैंने कोई एक कानी पड़ी थी जिसमें एक वेक्ति किसी को गाली देता है कि जा तू तेरी मात्रभासा भूल जाना जानी उसके लिए मात्रभासा बहुत इंपोर्टेंट थी तो आपको कहीं नहीं लगता है कि हम अंग्रेजी में राजस्थानी की दिबांड करते हैं हम राजस्थानी में बोलते हूं अपने थगा सा मैसूस करते हैं इस यह नोट एपल तो स्पेक इंगलेश नोपी टेक सिरियसली तो आपने पिसले पचास सालों में साइक्ति की बहुत सेवा की है कि आपको यह एक्स्प्रियंस जो डुएल जिंदिकी चीसे कहना चाहिए दोरा चरित्र यह आपको कई कलाकारों के लिए बहुत ज़्यदा दुखदाई नहीं है यह जो आप कहा रहे हैं जो उधान आपने दिया है वो सोवियत संग के अवार देश के एक पोईट हुए रसूल गमजा तो उनकी बड़ी विश्व प्रसीद किताब है मेरा दागिस्तान उसमें उन्होंने यह लिखा है कि रूस में अवार भासा में इस बात की गाली होती है कि जा तू तेरी मात्र भासा भूल जाए मतलब मा की गाली की तरह होता है अगर कोई आत्मी अपनी मादरी जबान भूल जाए तो राजस्थानी आप जो आपका सवाल है मुख्य रूप से क्यों ऐसा हो रहा है कि सांस्क्रतिक विरासत का उस तरह से सुपूर्द की अगली पीडी को नहीं हो पा रही है पिता अपने पुत्र को या पिछली पीडी अगली पीडी को वो सांस्क्रतिक विरासत या सांस्क्रतिक समवेदना सुपुर्द नहीं कर पा रहा है। उसमें देखिए उसमें हमारी जो बदलती उई दुनिया है यह जो सारी गलोबलाइजेशन है, संचार की चीजे हैं, संचार करांती है, देखिए, किसी भी संस्क्रति के सामने सबसे बेशिक चीज होती है कि उसको फ्रेड कोन देता है। उसको सबसे ज्यादा थ्रेड होती है, कोमनिकेशन के लोग जो तरीके होते हैं वो, संचार की जो प्रनालियां होती हैं, उनके वो जब बदलती हैं, तो संस्कति में बहुत एक तरह से भीतरी भीचलन आता है, आप देखिए के एक छोटी सी बात है, चिठियां लिखते थे, लंबी-लंबी चिठियां लिखते थे, अब छोटे-छोटे SMS भेजते हैं, तो वो जो चिठियों के जात तो संवेदना थी, जो हैंड राइटिंग के साथ अटेश्मेंट होता था, मैं भी विजदान देथा कि कानियां कानियों का अनुआद कर रहा हूं, तो मैंने उनको सी सिंत्र से नहीं करता है, तो मैंने उकाम बंद कर दिया, मैंने हाथ से लिखना शुरू कर दिया, तो संस्कृति ऐसे बारीक संदर्वो में सांस लेती है, यह छोटे-छोटे संदर्वोते उन में सांस लेती है, और यह यह दबाव इतने हैं कि उस पिता को पता नहीं चल रह कि उसे क्या अपराद हो रहा है कि कैसे वो अपने बच्चे को इस सांस्क्रतिक संवेदन में अनुप्रानित नहीं कर पारा क्योंकि उसके पास अवकास नहीं है उसके सामने रोजी रोटी के मरहले हैं दूसरे दबाव हैं दूसरी चीज़े हैं ये बेतर्तीब दुनिया हैं इन सब के बीच में ये घाटे का सोधा हो रहा है आप ठीक कहे रहे हैं कि उस तरह से संस्क्रती की संवेदना का रूपांतरन अगली पीडियों में नहीं हो पा रहा और नहीं हो पा रहा इसी चिंता पर शायद हम सब यहां बैठके बात कर रहे हैं और कोई प्रेश्मिन अगली पीडि को क्यों नहीं हो पा रहा है क्या ऐसे कारण हो गए है कि मा की बाशा तो मा के गर्व से ही निकल कर बच्चे की संकेत के साथ में उसके साथ जाती है और पालन पोसंड के साथ में विरासत की रूप में आगे बढ़नी चाहिए यह हो ना है गुजरात में में राजस्थानी बाशा का इसके बहुत देखिए इसमें खाली भाउपता से बात नहीं चले कि इसके बहुत वस्तुगत कारण है थोस पंजाब में नहीं है वस्तुगत कारण है कि पंजाब पंजाबी की प्रात्मिक शिक्षा की भासा रही शिक्षा की बासा रही गुजरा अपनी समवेदना से अनुपरानी तोगर लिखते हैं, अपनी ज़रुष से लिखते हैं, हमारी रोजी रोटी से जुड़ावा मसला नहीं है, अब जाके विसुद्यालों में रास्थानी कुछ पढ़ाई जाने लगी है उच कक्षाओं में, उच कक्षाओं में पढ़ाने से भाषाएं नहीं बसती, उनको प्रात्मिक शिक्षा में ही बिलकुल ले जाने से वो बचेगी, और हमारे देश के लोगों ने इस बात को समझा है, जो शिक्षा, अनिवारी शिक्षा का कानून आया है, उसमें आप देखिए, कि प्रोविजन किया गया है, कि प्रात्मिक श प्रात्मिक शिक्षा में दी जाएगी, और इस बात का हम सब को स्वागत करना चाहिए, कि हमारे एकमेडीशन ने ये समझा है, और समझ के उसको शिक्षा, अनिवारी शिक्षा के कानून में उस बात को जगे दी है, कि प्रात्मिक शिक्षा मातर भाषा में दी जानी चाहि चाहे वो मातरबासा राजस्थानी हो, कन्नडो, तेलगू हो, पंजाबी हो, गुजराती हो, कोई भी मातरबासा हो, सवाल मातरबासा का है, इसलिए राजस्थानी का है, इसलिए राजस्थानी का है, इसलिए राजस्थानी का है, इसलिए राजस्थानी का है, इसलिए राजस जो पाइजना है कि कोटा में बेज दिया जाए पांच वी क्लास में सोचने लग जाते हैं कि आठ वे के बाद इसको कोटा बेज दिया जाए ताकि इंजिनियर डोक्टर या कुछ बन जाए तो आप जब बच्चे के पैदा होने से यह आप उसके बारे में इस तरह से सोचना शुरू कर देते हैं तो आप सांस्कृतिक विरासत कैसे देंगे इसको इंचन जी इसमें थोड़ा सा सिंप्लिपिकेशन यह हो रहा है कि यह जो माता-पिता की महतुपकांग्चा का मामला है यह बहुत हमारे बहुत एलीट और शिच्छी तवर्ग तक ही है उन बच्चों क के प्यासे माबापों के बच्चों के बारें बात तीजिए संस्कृति को बचाएंगे तो बचाएंगे इसमें आप सब आ जाई यह और अपनी इसमें मज़ कर दीजी और होते होते उसके कारण गैप इतना बड़ा हो गया हमारे जो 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 संगर्शीन तबके है और जो जो शोष शाशन करने वाले असपता व्यवस्था को हैंडिल करने वाले जो लोग है उनके बीच में इतनी खाई हो गई कि जीवन निर्वा मुश्किल हो गया लोग है एक समाज को अपनी पहचान के लिए वापस अपनी जड़ों की तरफ आना जरूरी लग रहा है ऐसे में भाष हमारी आज की चर्चा का यही वो के उदेश था माल चंजी को सुबन विश्था जी को और प्रेम चंजी को बहुत बहुत धन्यवाद कि उन्होने अपनी अच्छी भागेदारी से ये चर्चा आपके सामने प्रस्तुत की और आप सब सुधी जन इसके अच्छे शोता इसके सामने तर्च पत्ति दो च्छे यू और आपके सामने अच्छी बेर खालगेदा है कि अज्य ज्यवार कर प्रेम अच्छी को और भी यह थैसा है